नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, शिक्षक नियोजन निन्यानवे सीट रिक्त, पाँच हज़ार से अधिक हैं अभ्यर्थी। चौथे चरण की काउंसलिंग के लिए बची हैं इक्कीस नियोजन इकाइयाँ। तीसरे राउंड में तीन सौ छप्पन पर चयन, दो हज़ार पंचानवे सीटों पर नहीं मिले अभ्यर्थी। तीन चरण की काउंसलिंग में नहीं हो सकी चयन प्रक्रिया। इसका भी अपडेट हम आपको बताएंगे। साथ में यहाँ पे एक अपडेट कि बीएड रिजल्ट के इंतजार में Ctet भी गंवाने का डर, अभ्यर्थियों ने दी आंदोलन की चेतावनी। तो चलिए बारी बारी से सब रिजल्ट को देख लेते हैं, विस्तार से देख लेते हैं हर एक खबर को कि क्या ऐसा खबर निकल के आ रहा है जो कि आपके लिए जानना जरूरी है। तो ये खबर देख लीजिए, मुजफ्फरपुर का है, यानी कि मुजफ्फरपुर का अपडेट हम आपको दे रहे हैं और वरीय संवाददाता के द्वारा इस खबर को प्रकाशित किया गया है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जिले में चौथे चरण की काउंसलिंग की तिथि तय हुई तो इक्कीस नियोजन इकाइयाँ इकाइयाँ हिस्सा लेगी। या अगर मान ली कि चौथे चरण की बहाली होती है तो मुजफ्फरपुर में इक्कीस पंचायत नियोजन इकाई की काउंसलिंग, पंचायत नहीं इक्कीस नियोजन इकाई की काउंसलिंग कराई जाएगी चौथे चरण में। इन नियोजन इकाइयों में निन्यानवे सीटें रिक्त हैं, यानी कि इक्कीस नियोजन इकाई को मिलाकर जो सीटों की संख्या होती है वो टोटल निन्यानवे, नाइन्टी नाइन। अब तक हुई तीन राउंड की काउंसलिंग में तमाम निर्देशों के बाद भी इन नियोजन इकाइयों ने चयन की प्रक्रिया पूरी नहीं की गई है। कहीं किसी कारण मेधा अनुमोदन के कारण नहीं हुआ है, तो कहीं किन्हीं का तबीयत खराब होने के कारण काउंसलिंग नहीं कराया गया है। तो एक छोटा सा प्रॉब्लम हर कहीं ना कहीं आपको नियोजन इकाई के साथ देखने को मिल सकता है। पिछले साल जुलाई व अगस्त और इस साल जनवरी में हुई तीन चरणों की काउंसलिंग में इक्कीस नियोजन इकाइयों के निन्यानवे सीटों के लिए चयन प्रक्रिया नहीं हो सकी है। सत्रह जनवरी से छठे चरण के नियोजन के तहत तीसरे राउंड की काउंसलिंग शुरू हुई थी। अट्ठाईस जनवरी को पंचायत नियोजन इकाइयों के साथ प्रक्रिया पूरी हुई। जो नियोजन इकाई अब तक चयन नहीं करा सकी है उसमें बारह नियोजन इकाइयों का नगर परिषद या नगर पंचायत में विलय हो चुका है। हालांकि वर्तमान नियोजन इकाई को ही काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी करानी है, लेकिन यहाँ मेधा सूची को लेकर कोई तैयारी नहीं थी। इसके अलावे नौ पंचायत नियोजन इकाइयों ने जिला मुख्यालय के कई निर्देश के बाद भी अब तक मेधा सूची नहीं दी है। इसमें औरई प्रखंड के चार, मोतीपुर के दो, कटरा के एक, बंदरा के एक व गायघाट के एक नियोजन इकाई शामिल हैं।
अब यहाँ पे देख लीजिए, दो सौ, दो हज़ार पंचानवे सीटों पर नहीं मिले अभ्यर्थी। छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया में अब तक दो हज़ार पंचानवे सीटों के लिए अभ्यर्थी ही नहीं मिले। इसमें अधिकतर उर्दू सहित एससी, एसटी महिला के लिए आरक्षित सीट खाली रह गई। छठवें चरण की नियोजन प्रक्रिया सैंतालीस सौ सीटों के लिए शुरू हुई थी। इसमें जिन ग्यारह नियोजन इकाइयों में हिस्सा नहीं लिया उसमें निन्यानवे सीटें यानी चार हज़ार छः सौ एक रिक्ति के सापेक्ष अब तक दो हज़ार पाँच सौ छः अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। पिछले साल जुलाई व अगस्त के पहले दो राउंड की काउंसलिंग तीन हज़ार सात सौ पचहत्तर सीटों के लिए हुई थी, जिनमें दो हज़ार एक सौ पचास अभ्यर्थियों का चयन हुआ था। यहाँ पे देख सकते हैं कि तीसरे राउंड में तीन सौ छप्पन पर चयन। इस महीने हुए तीसरे राउंड की काउंसलिंग में करीब पचपन फीसदी सीटें खाली ही रह गई है। नगर निकाय, प्रखंड व पंचायत नियोजन इकाइयों के लिए चयन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। आठ सौ छियालीस सीटों के लिए काउंसलिंग हुई, जिसमें तीन सौ छप्पन अभ्यर्थियों का चयन हुआ। इसमें नगर निगम सहित नगर निकायों में एक सौ अड़सठ सीट पर इक्यासी का चयन हुआ। वहीं प्रखंड नियोजन इकाइयों में पाँच सौ छह सीटों पर चयन प्रक्रिया पूरी की गई, जिनमें दो सौ पंद्रह का चयन हुआ। पंचायत नियोजन इकाइयों में एक सौ बहत्तर सीटें खाली थी, जिनमें साठ का चयन हुआ है। तो ये हमने मुजफ्फरपुर का अपडेट दिया। अब आपको हम यहाँ का बीएड का रिजल्ट देते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम क्या आ रहा है वो डिटेल हम आपको विस्तार से बता देते हैं। कहा जा रहा है कि बीएड रिजल्ट के इंतजार में Ctet भी गंवाने का डर। मुश्किल। बीएड सत्र 2019-21 के छात्रों ने परीक्षा नियंत्रक से लगाई गुहार, नहीं मिला बीएड का रिजल्ट तो Ctet भी हो जाएगा अमान। पाँच माह परीक्षा के बीते नहीं मिला अब तक रिजल्ट। अभ्यर्थियों ने दी आंदोलन की चेतावनी। तीस हजार से अधिक छात्रों छात्रों का दांव पर लग गया है भविष्य। तो चलिए देख लेते हैं, ये भी खबर मुजफ्फरपुर से आ रही है। बीएड के आधार पर Ctet में बैठे अभ्यर्थियों के Ctet रिजल्ट पर भी ग्रहण लग गया है। इन अभ्यर्थियों का अब तक बीएड का रिजल्ट नहीं आया है। ऐसे में Ctet का भी रिजल्ट अमान हो जाएगा। यानी कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो मान लीजिए अपेयरिंग कैंडिडेट होते हैं, जिनका फाइनल रिजल्ट आने वाला रहता है और वो Ctet का फॉर्म डाल के Ctet एग्जाम पास कर लेते हैं। होता क्या है कि बहुत सारे फोर्थ सेमेस्टर में होते हैं तो उनको मौका दिया जाता है Ctet की तरफ से कि आप इसमें डाल सकते हैं, आपका Ctet होते होते आपका बीएड का भी रिजल्ट कंप्लीट हो जाएगा। मामला यहीं पे है।
बीआरए बिहार विश्वविद्यालय में समान कोर्स के साथ ही अलग अलग तरह के कोर्स के भी छात्र रिजल्ट के लिए चक्कर काटते रहते हैं। समय पर परीक्षा और रिजल्ट नहीं मिलने का खमियाजा छात्र भुगतते हैं और अब मामला बीएड अभ्यर्थियों का है। विश्वविद्यालय के विभिन्न कॉलेजों से बीएड करने वाले अभ्यर्थियों का भविष्य दांव पर लग गया है। मामला अभ्यर्थियों का है। इन अभ्यर्थियों ने विश्वविद्यालय परीक्षा नियंत्रक से रिजल्ट को लेकर गुहार लगाई है। सुधांशु कुमार, नलिन, संकेत आदि अभ्यर्थियों ने कहा है कि हम सभी बीएड सत्र 2019-21 के छात्र हैं। हमारे द्वितीय वर्ष की परीक्षा अगस्त महीने में हुई, मगर पाँच महीने बाद भी आज तक रिजल्ट नहीं मिला है। अभ्यर्थियों ने कहा कि परीक्षा हो जाने के कारण ही हम Ctet भी शामिल हुए। आज तक हम बीएड के रिजल्ट का ही इंतजार कर रहे हैं। यानी कि सातवें चरण में इनको थोड़ा सा झटका लग सकता है अगर बीएड का रिजल्ट जारी नहीं होता है नोटिफिकेशन जारी होने से पहले तो। अब देखिए, अभ्यर्थियों ने दी है आंदोलन की चेतावनी। क्यों नहीं, अगर सातवें चरण की बहाली का नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो फिर अभ्यर्थियों का भविष्य खतरे में पड़ सकता है, इसलिए उन्होंने आंदोलन की चेतावनी दी है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि Ctet से पहले बीएड का रिजल्ट अगर नहीं मिला तो Ctet का रिजल्ट भी अमान्य हो जाएगा। अभ्यर्थियों ने मांग की कि जल्द से जल्द हमारे बीएड का रिजल्ट जारी किया जाए, ऐसा नहीं होने पर हम आंदोलन को बाध्य होंगे। तीस हजार से अधिक छात्र ऐसे हैं जिनका रिजल्ट नहीं मिलने के कारण भविष्य दांव पर लटक गया है। तो दो बड़ी अपडेट हमने आपको दिया, दोनों एक बीएड से रिलेटेड और एक चौथे चरण की काउंसलिंग से रिलेटेड, और दोनों शिक्षा विभाग के, एक शिक्षा विभाग की तरफ से जारी हुआ है और एक अभ्यर्थियों की तरफ से जारी किया गया है। तो दोनों का अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। अब आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं तो ये वीडियो कैसा लगा आपको। अगर अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और जितने ग्रुप में हैं उतने ग्रुप में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।